डीएसएलआर से मोबाइल में फ़ोटो और वीडियो कैसे डाउनलोड करें? प्ले स्टोर खोलें, कैनन कैमरा सर्च करें, उसके बाद ये वाली एप्लीकेशन आएगी कैनन कैमरा कनेक्ट। इस ऐप को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना। मेन्यू पर क्लिक करें, हॉटस्पॉट जैसे बटन पर क्लिक करें, ओके करें, वाईफाई ब्लूटूथ कनेक्शन पर क्लिक करें। किसी नए फ़ोन को कनेक्ट कर रहे हैं तो इस एरो पर क्लिक करें, मोबाइल के एरो पर क्लिक करें, add a connect to device पर क्लिक करें। अगर आपके पास एप्पल का फ़ोन है तो आईओएस पर क्लिक करें, नहीं तो एंड्रॉयड पर क्लिक करें, ओके कर दें। अगर ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे तो स्लो स्पीड आएगी। वाईफाई पर क्लिक करें, ओके कर दें। अब मोबाइल पर आएँ, मोबाइल का वाईफाई ऑन करें, कैमरे का नाम सर्च करें, ओपन करें और ये वाला जो पासवर्ड कैमरे में दिख रहा है इस पासवर्ड को वाईफाई के अंदर डाल दें और कनेक्ट कर दें। आपका वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा। मोबाइल में कैनन की ऐप को ओपन करें, आपके कैमरे का पॉपअप आ जाएगा, नाम आ जाएगा, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद कैमरे पे ओके का साइन आ रहा है, ओके पर क्लिक करें, कनेक्ट हो जाएगा। थोड़ी देर में कनेक्ट हो गया है। इमेजेस और कैमरा पर क्लिक करें, आपके डीएसएलआर में जितनी भी फोटो और वीडियो होंगी सारी इसमें आ जाएंगी। एक एक करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ऑल भी कर सकते हैं। ऑल पर क्लिक करेंगे तो फोटोज और वीडियोस एक साथ सिलेक्ट हो जाएंगे। इंपोर्ट पर क्लिक करें, कुछ देर में ये सब डाउनलोड हो जाएगा। क्रॉस पर क्लिक करें, अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करें। आपके कैमरा के नाम से गैलरी में एक फोल्डर बन जाएगा, उसी में सारी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ डाउनलोड हो जाएंगी।